दोस्तो बिहार के 5 बिभाग में 145 पदों पे ड्राइबर की संदार बहाली निकल के आ चुकी है आज से मैंने कुछ दिन पहले आप लोगो वीडियो बना के बताया था कि सौट नोटिफिकेशन आ गया है एक तारीक से फॉर्म फिलर पे स्टार्ट हो जाएंगे लेकिन 31 तारीक को इसका फूल नोटिफिकेशन आ जाएगा तो फाइनली फ्रेंट जो इसका फूल नोटिफिकेशन आ चुका है हम सब चीज इसके बारे में डिसकस करेंगे एज लिमीट, क्वालिफिकेशन, सेलरी, किस-किस भी भाग में कितना सीट है, किसको रिज़रेशन मिलेगा, उम्र में किसको छूट मिलेगा, फॉर्म भरने के लिए अप्लिकेशन फी क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है, ड्राइविंग लाइसेंस, कौन सावल आपको चाह तो फुल नोटिफिकेशन, डिसकस हम करेंगे इस वीडियो में, कल मैं आप लोगों को एक प्रोपर वीडियो मला के बता दूगा, कैसे आपको फॉर्म को भरना है, कल से फॉर्म फिलफ इसका स्टार्ट हो जाएगा, तो दिखें यहाँ पे जो है, बिभीन बिभागों में वाहन चालक के कूल 145 पदों पे वेकेंसी निकाली गई है, सबसे उपर आप बिग्यापन संख है, यहाँ पे देख सकते हैं, और इस एक्जाम को जो कंड़क्ट करेगा, वो बिहार तकनी की सेवा आयोग, यानि बिहार बीटी एसी करने वाला है, एक नौ से फॉर्म वेतन आपको बाउन सो ग्रेट पे देखने को मिलेगा, सुरी, ग्रेट पे आपका जो है, उन्नी सो है वेतन अस्तर दूति अस्तर का है, और वेतन बाउन से लेकर बीस हजार दो सो आपको सेलरी यहाँ पे देखने को मिलेगा, यानि आपकी जो सेलरी मोटा मोटी बनेगी सब चीज मतलब डिये पिये वगर एड करके वो लगब लगब जो है तीस हजार प्लस आपको सेलरी यहां पे देखने को मिलेगे स्टार्टिंग सेलरी जी यहां दोस्तों और इसमें योगता जो बोला गया है वो आपको उमीदवार की नियुम्तम सैच्छिडिक योगता जो ह होना चाहिए यही कम से कम आप मैट्रिक पढ़े हो तो आप फर्म को भरेंगे अगर मैट्रिक के लाबां बारहुई भी पड़े हो तो भी फॉर्म भर सकते हैं गरिशन भी किये तो भी फॉर्म भर सकते हैं मीनिमम जो है नियुमतम सैचली को गता मैट्रिक बोला गया है और वाहन चालक को बैद लाइसेंस होना चाहिए कोई भी LMB हो या होता है LMB LMB मतलब हो जाएगा फ्रिंट्स लाइट मोटर वाइकल तो दोने में से कोई भी आपके पास जो है ड्राविंग लाइसेंस है तो आप फॉर्म को भर सकते हैं ठीक है ना अब यहां पर बोलागा कि यातायात नियम उनको अच्छी जनकारी होनी चाहिए तो अगर आपको पता होना चाहिए वाहन चालक की उन्हें समान्य जनकारी रहना चाहिए और स्वस्त होना आवस्यक है तो आप मेडिकली फिट हो और आपको जो है ड्राविंग का जो है नॉलेज होना चाहिए और वाहन चालक का जो नियम होता है रूल्स होता है वो आपको पता होनी चाहिए, ट्रैफिक रूल्स जो होते हैं, बेल्ट पहनने का, कुछ मोटर्स के जो भी रूल्स होते हैं, अब कहां-कहां वेकेंसी है, इसमें महिला भी आवेदन दे सकती है, आप देखिए महिला के लिए भी सीधे 35% आरच्छड दे दिया गया है, देखिए आपे 35% महिलाओ के लिए आरच्छड है, केटेगरी वाइज वेकेंसी है, और जो सौतंतरा सनानी के पोता, पोती, नाता, नतनी है, उनके लिए अलग से आरच्छड यहां पे दिया गया है, तो आरच्छड देखेंगे, और जेनरल के लिए, EWS के लिए, SCST, और EBC, और BC, और पिछड़ा व पिहार का वित विभाग, उसमें कितना वेकेंसी है, परियावर और बन एवंग जलिवायू परिवर्तन में कितना सीठ है, लगु जल संसाधन में कितना पद है, और जल संसाधन विभाग में कितना पोस्ट है, यानि 5 विभाग में मिलाकर 145 पदों पे संदार वेकेंसी नि तरह आप देखेंगे वीत वीभाग में 17 पोस्ट है जेनरल के लिए जिसमें से 5 पोस्ट जो है आपको महिला के लिए रिजरवेशन कर दिया गया है तो इस तरह से यहां पे आपको दिखाया गया है यानि एक जो उपर वाला कॉलम है वो आपको टोलल वेकेंसी है और नीचे म महिलाओं के लिए रिजरवेशन है उसके उपर से केटेगरी वाइज आपको रिजरवेशन यहां पे दिया गया तो इतना आपको समझ में आ गया अब सबसी इंपोटेंट बात आपकी उम्र कितना होनी चाहिए तो मिनिमम उम्र 18 वर्स एक अगस्त दो हजार तेईस को निय 40 वर्स की उम्र सीमा है उसके वैसे BC, EBC महिला पूरुस के लिए 40 वर्स और SC, ST महिला पूरुस के लिए 42 वर्स का उम्र सीमा निर्धारित किया गया है आधार एस्टेट वाले फॉर्म तो भर सकते हैं लेकिन उनको अलग से रिजरवेशन यहां पे नहीं मिलने वाला है सिर पिजन में तीथी के तोर पे इतना आपको समझ में आ गया अब यहां पर बात आती है कि आपकी जो आरचषड है वो लागू रहेगा तो आरचषड उनहीं को लागू रहेगा मैं आपको अगें बोल देता हूँ जो बिहार का स्थाई निवासी है उनहीं को जो है आरच्ष बनवाना होगा अगर कोई SCST से आता है और वो फॉर्म भर रहा है तो उनको जाती सर्टिफिकेट लएगा और बिहार का स्थाई निवास पर्माणपत्रों को देना होगा पीछरा वर्ग अगर कोई द्वार है तो अपना जो है क्रीमी लेयर पर्माणपत्र यहां पे देगा और स्थाई पर्माणपत्र भी यहां पे लगेगा जिसको डो मिसाइल सर्टिफिकेट बोलते हैं तो यहां पे दिया गया है उसके बिस अगर कोई EWS के टिग्री से आता है तो अपना जो है जो यहां पर बनवाके लगाना है और बिहार के निवासी जितने लोग है वो फॉ ज़्यादा मेंडेटरी है अब बात आती है कि फॉर्म भरने के लिए आविदन सुल्क कितना लाएगा तो देखिए अगर कोई जेनरल है या अधर एस्टेट से है पिछड़ा वर्ग अत्यमते पिछड़ा वर्ग और EWS यानि BC, EBC, जेनरल और अधर एस्टेट को यहां पे 600 रुपय आविदन सुल्क दिना होगा SC, EBC से कोई आता है और बिहार का निमासी है तो उनको 1500 रुपय अप्लिकेशन फी है आरचित अनरचित यानि अगर कोई बिहार की महिला अगर फॉर्म भरती है भले वो किसी के डिगरी से आती हो तो 1500 रुपय अप्लिकेशन फी है और बिहार राजे से जो बाहर है उनको 600 रुपया है ठीक है लब भले वो महिला हो या पूरुसों उनको 600 रुपया है यहाँ पे आप आविदन सुल्क देख लेंगे यही आपका आविदन सुल्क लगने वाला है फॉर्म भरते समय अब यहाँ पे आप जो है ऑनलाइन मोड में आईडी पूरुफ आप देंगे फॉर्म भरते समय यह लगेगा तो ड्राइविं लाइसेंस मेंड़ेंडरी है साथ साथ एक आईडी पूरुफ भी आपको मेंडरी अलग से ड्राइविंग लावा बाकि मैट्री डेस पर वेकेंसी है तो मैट्रीक अभी सर्टिफीकेट अब सेलेक्शन में क्या है कि सबसे पहले आपका जो है रिटेंट टेस्ट होगा रिटेंट टेस्ट आपका कम्प्यूटर बेस्ट होगा यानि आपका प्रत्योगिता परिच्छा योजित की जाएगी CBT एकजाम होगा जिसमें बोला गया है कि प्रस्ण परत्त बहु विकल्प होगे और बस्तुनिस्ट होगे बस्तुनिस्ट मतलब अबजेक्टिव टाइप और यहाँ पे 100 अंकों का एक प्रस्णों की कूल संख्या 100 होगी और परिच्छा की अधी 2 घंटे का होगा प्रस्ण प तर के लिए 0.25 अंक काट लिए जाएंगे तो निगेटी मार्किंग भी यहाँ पे रहने वाला है अब यहाँ पे बोला गया कि समानी करण नॉर्मलाजेशन की परकिरिया अपनाते हुए तियार किया जाएगा अगर जो है एक से अधिक पालियों में परिच्छा यूती होत है कि computer-based जो होगा उसका जो पाठेकरम है वही रहेगा समान्य बुधिमता तरक सक्ती नुमेरिकल और समान्य ग्यान समसाई यानि current affairs जो होते है जिके जियस जो होता है तो यह आपके जो है computer-based जो टेस्ट होगा उसका जो है metric अस्तर का जो है आपका यहाँ पे syllabus रहने वाला है अब यहाँ पे आपको बोला गया है कि लिखित परिछा में समान्य वर्ग के लिए 40% और पिछड़ा वर्ग के लिए 36-25% अत्रमते पिछड़ा वर्ग के लिए 34% अनुसुच्च जन जाती महिला और दिभ्यांग के लिए 32% नियुम्तम अहर्ता जो है प्राप्त करना न जान्स है तो रीटेन एक्जाम में आपको कोशिस करिएगा जो एक कटफ दिया गया नियुम्तम उससे कहीं ज़्यादा आप लाएंगे तभी आपका स्लेक्शन होगा इतना बस आपको क्वालिफाइंग नेचर में दिया गया है ठीक है ना अब यहाँ में बोला गया है कि अब अगला जो होगा आपका टेस्ट जिससे कि हम ओला कि अहरक परिछा में क्वालिफाइंग अभ्यारतियों को प्राप्त अंकों का परतिसत के लिए 75% यानि देखिए जो आप कंप्यूटर बेस्ट एक्जाम देंगे उसमें जितना आप लाएंगे ठीक है ना अब देख बन रहा है तो उसी तरह से ये लोग आपको रिटेन एक्जाम में एक जो है क्वालिफाइंग मतलब अब यह बता रहे हैं कि मेरिट हम किस बेस्ट पर त्यार करेंगे तो आपको जो बोला गया कि 75 अंक हम जो है मैक्सिमम कंप्यूटर बेस्ट टेस्ट होगा उसमें हम दें है जो लोग पहले से काम कर रहे हैं बिहार सरकार में टेंपरोरी बेसिस पर या समीदा कंट्रेक्टर बेसिस पर उनको भी यहां पर वरियता दिया जाएगा तो अगर मालने जो एक साल से काम कर रहे हैं तो उनको पांच अंक मिलेगा अधिकतम 25 अंक तो ऐसे करके उनको जो आपको जो है यह लोग selection करने वाले हैं तो में जो है जिनका experience से उनका chance ज्यादा है selection होने का जिनका experience नहीं है वो भी तो form भर सकता है लेकिन थोड़ा सा उनको कम chance है समझ रहे ना तो यह आप यहां पर पढ़ेंगे तो आपको समझ में आज अगर जो selection process से उनका क्या होने वाल है अब second phase में यहां पर बोला गया है कि वाहन चाला का इन वाहन की समाने जनकारी संबंधित आपकी जाच होगी skill test होगा कि आप driving में कितना अच्छा driving कर लेते हैं अब इसमें बोला कि चरड में आधारित परकिरिया में सफल अभ्यार्थियों को वाहन चाला का इन वाहन की स परकिरिया अपनाई जाएगी उन उमिदवारों के परदर्शन के परफॉर्मेंस पे उन्हें निमलिखित रिक्तिक अंक परदान किये जाएगी अब जब आप रिटेन एक्जाम क्वालिफाई करेंगे तो चार पहिया वाहन आपको चलवाया जाएगा जाच पर इच्छा इसको बोलते हैं स्कील टेस्ट बोलते हैं ड्राइविंग करवाई जागी अब बोला गया कि अगर आप यूज ऑफ सील्ट बेट मतलब सीट सीट का बेल्ट कैसे पहनते हैं इसके बारे में अगर आप अच्छे से करते तो आपको जो है प्रपोज्ड मार्क 10 मिलेगा और प आप से मतलब पूछा जाएगा उसको वैसे पार्किंग के लिए आपको बोला जाए कि आप यहां पर पार्किंग कर ये अच्niejsze से मतलब नबर मीलेगा टिका ड्राइविंग अट जक्षन पे कैसे ड्राइविंग करते हैं यह सब आप से Sounds रहेंगे उसको इसे u hour ट्रैक यहा नमबर ला देंगे आप फिर पास हो जाएंगे समझ रहे हैं तो यह आपकी दक्षता परिच्छा होगी जोसको skill test हम बोलेंगे उसके बाद से आपको यहाँ पे merit बनेगा और आपका selection हो जाएगा तो I hope समझ गया होंगे आप लोग कि किस परकार से आपका जो है कि कौन कौन से documents आपको लगेंगे form भरते समय यह आप यहाँ पे देख सकते हैं और बाकी मैं कल एक वीडियो लेकर आओंगा कैसे आपको form को भरना step by step मैं आपको form भरके बता दूँगा बाकी यहाँ पे photograph के बारे हैं बोलागे कि हाली का फोटो खीचा होना चाहिए तीन माह के अंदर वही वाला फोटो आपको लगाना है form भरते समय और सफेद पटल होना चाहिए बैग्राउंड फोटो का तो फोटो आप white इस नोटिफिकेशन का दे दिया है आप जो पढ़ सकते हैं या बीटी एसी की वेब साइट से जाके टाउनूड कर सकते हैं तो आई होप आपको जनकारी मिला होगा मिलते हैं किसी नेक्स विड़ो में हामें दीजे जायत और देखते रे डिया सेल्पिंग फॉरेवर थैंक कहीं आपकों किसा ज aufgebaut दोटे हैं कि यादय को चृए हैं एक बढ़ जकूए हैं कि कौर यह नेक्स किवा जाफ की वेब साहते हैं कि वे लिचय सेल्पिंग धाभं तो कि को मैं ह। आपकों कुई यद़ों सेल्फिकेशन के तोटे मु lud. आ दो एक कर बाया हैं एकुईलिए